नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल iconic India में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं पाँच रुपए के Lokmanya Bal Gangadhar Tilak के स्टेनलेस स्टील के एक Rare सिक्के के बारे में। उस Rare सिक्के के बारे में अच्छे से जानने के लिए आपको वीडियो को पूरा अंत तक देखना होगा, तभी आपको ये सारी चीजें अच्छे से समझ में आएगी। क्या कौन सा स्टेनलेस स्टील का सिक्का बाल गंगाधर तिलक का जो जनरल सर्कुलेशन में आया है और वो साढ़े तीन से चार हजार रुपए की कीमत में बिकता है, आराम से बिक जाता है। जो बाल गंगाधर तिलक जी वाले सिक्के आते हैं ये उससे भी कम देखने को मिलता है, जिस सिक्के के बारे में आपको जानकारी देने वाला हूं। मैंने कुछ दिन पहले आपको जानकारी दी थी बाल गंगाधर तिलक के इन दो सिक्कों के बारे में, कॉपर निकल के नौ ग्राम वजन के, जिसमें एक में बाल गंगाधर तिलक जी आता है और एक में बाल गंगाधर तिलक आता है। इनकी जानकारी मैं पहले दे चुका हूं। और कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाकर आपको चार पांच mint mark, M mint mark वाले सिक्कों के बारे में बताया था और ये बताया था क्या इन सभी सिक्कों की मैं एक एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा ताकि सारी चीजें आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो ये स्टेनलेस स्टील के सिक्के हैं दो, देख सकते हैं। ये छह ग्राम वजन के सिक्के हैं जो कि मुंबई Mint से बनाए गए हैं बाल गंगाधर तिलक के। इन्हीं स्टेनलेस स्टील के सिक्के में वो Rare वैरायटी है और ये दोनों ही स्टेनलेस स्टील के सिक्के जनरल सर्कुलेशन के हैं, ये भी आप अच्छे से समझ लें। ये दोनों ही सिक्के जनरल सर्कुलेशन से यानी आम चलन से कलेक्ट किए गए हैं, जिसमें से एक सिक्का करीब करीब चार सौ रुपए की कीमत रखता है और एक सिक्का करीब करीब पैंतीस सौ रुपए से लेकर चार हजार रुपए तक की कीमत रखता है। तो कैसे पता चलेगा हमें क्या कौन सा सिक्का हमें ढूंढना है और कौन सा सिक्का महंगा बिकता है और कैसे बिकेगा, ये भी हम समझेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम बाल गंगाधर तिलक का ये सिक्का देख लेते हैं। ये देखें, ये कॉइन की ओवर साइड है जहां पर सेंटर में अशोक स्तंभ है और भारत इंडिया, इंडिया रुपीज यहां पर हिंदी इंग्लिश में लिखा गया है। ये कॉइन की रिवर्स साइड है जहां पर बाल गंगाधर तिलक का चित्र बना गया है और नीचे हम यहां देखेंगे तो हमें mint mark देखने को मिलेगा। ये देखें, लोकमान्य के ठीक नीचे हमें mint mark देखने को मिल रहा है। ये देखें, डायमंड का mint mark देखने को मिल रहा है लोकमान्य के ठीक नीचे। जबकि हम दूसरा स्टेनलेस स्टील का सिक्का देखते हैं तो उसमें हम देखते हैं क्या कैसा mint mark देखने को मिलेगा। ये दूसरा mint mark वाला सिक्का है, ये देखिए स्टेनलेस स्टील का। इसके नीचे भी हमें mint mark पर नजर डालनी होगी क्योंकि mint mark से ही उस Rare सिक्के के बारे में हमें पता चल पाएगा। यहां पर हमें देखने को मिल रहा है एम का mint mark. ये देखें, लोकमान्य के ठीक नीचे बिल्कुल क्लियर एम बना हुआ देख सकते हैं, यानी कि जो एम है ये प्रदर्शित करता है कि ये एम mint mark वाला सिक्का भारत सरकार टकसाल मुंबई Mint की तरफ से ढाला गया है। जो एम mint mark वाले सिक्के हैं वो प्रूफ कॉइन्स पर देखने को मिलते हैं, यानी कि जो एम mint mark है ये एम बना होता है प्रूफ सिक्के ऊपर।
वो प्रूफ सिक्के जो जनरल सर्कुलेशन में नहीं आते हैं, लेकिन ये एम Mint mark वाला सिक्का बाल गंगाधर तिलक का स्टेनलेस स्टील का ये आम चलन का सिक्का है। पहले जो मुंबई Mint की तरफ से प्रूफ कॉइन आते थे उन पर बी का Mint mark देखने को मिलता था, बी फॉर बॉम्बे। अब एम Mint mark आता है, यानी कि एम फॉर मुंबई। तो अब ये जो एम Mint mark वाला सिक्का है, इस सिक्के पर जो प्रूफ कॉइन आता है कॉपर निकल का, उस सिक्के की डाई का इस्तेमाल किया गया है। प्रूफ कॉइन कौन सा, वो मैं आपको दिखा देता हूं। ये देखिए, ये है Lokmanya Bal Gangadhar Tilak की कॉमेमोरेटिव सिक्के 2007 में जारी किए गए थे। प्रूफ सेट टू कॉइन्स। इस प्रूफ सेट को हम जब ओपन करते हैं तो इसमें वो हमें एम Mint mark वाला सिक्का दिखता है। ये देखें, इस प्रूफ सेट में दो सिक्के आते हैं, सौ रुपए का और पांच रुपए का। अब ये है वो सिक्का, ये देखें, ये प्रूफ सेट में एम Mint mark वाले सिक्के आते हैं। यहाँ बिल्कुल नीचे देखें, लोकमान्य के ठीक नीचे यहाँ पर एम का Mint mark आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये जो प्रूफ कॉइन है, इस प्रूफ कॉइन की डाई का इस्तेमाल किया गया है जनरल सर्कुलेशन में आए स्टेनलेस स्टील के सिक्के पर, और ये बहुत कम मात्रा में जनरल सर्कुलेशन में सिक्के देखने को मिले, इस वजह से सिक्के खास बन जाते हैं। अगर ये सिक्का आपके पास फाइन से वेरी फाइन कंडीशन में भी है तब भी आपको दो से ढाई हजार रुपए दिलवा सकता है, लेकिन अगर ये सिक्का आपको मिल जाता है यूएनसी कंडीशन में तो इसकी कीमत करीब करीब साढ़े तीन हजार रुपये या उससे भी दो सौ चार सौ रुपये ऊपर हो सकती है। फेसबुक पर ऐसे बहुत सारे न्यूमिस्मेटिस्ट के ग्रुप हैं जहां पर ऐसे Rare और वैल्यूएबल सिक्कों की खरीदे बेचे जाते हैं। आप ऐसे Rare सिक्के एग्जीबिशन में भी बेच सकते हैं, जो मैंने बताया स्टेनलेस स्टील का सिक्का, ये एम Mint mark वाला, और ये आम चलन का ही सिक्का है। ये सभी सिक्के, ये चारों अलग अलग डाई वैरायटी, ये सभी सिक्के आम चलन के हैं, ये ध्यान रखिए आप। ये सभी वैल्यूएबल और Rare सिक्के हैं जो आम चलन में आए। तो बाल गंगाधर तिलक का ये एम Mint mark वाला सिक्का आपको भी कलेक्ट करना चाहिए। अगर आपके पास इस तरह के बहुत सारे स्टेनलेस स्टील के बाल गंगाधर तिलक के सिक्के हैं तो आपको बस Mint mark की तरफ एक बार नजर मार लेना है। अगर आपके सिक्के में Mint mark एम वाला सिक्का है लेकिन स्टेनलेस स्टील का सिक्का, तो आपका सिक्का ये खास और वैल्यूएबल और Rare हो जाता है। तो आज की ये वीडियो जानकारी कैसी लगी नीचे मुझे कमेंट करके बताना। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा के और सेलेक्ट कर ले ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आज की इस वीडियो को यहीं खत्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।